नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। भागलपुर आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली संकट कभी भी गहरा सकता है। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि कहलगांव N.T.P.C के चार यूनिट बिजली का उत्पादन ठप हो गया है। कहलगांव N.T.P.C से 2340 मेगावाट के स्थान पर महज 600 मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है। दरअसल N.T.P.C के एश डाइक एरिया में बने कमजोर तटबंध की वजह से गुरुवार को लेगुन नंबर दो में पानी के दबाव के कारण बांध टूट गया। लेगुन क्या होता है, पहले यह जान लेते हैं। बिजली उत्सर्जन से जो राख निकलती है उसे एक बड़े जगह पर बांध बनाकर रखा जाता है, जिसे लेगुन कहा जाता है। यह लेगुन कहलगांव N.T.P.C के पास तकरीबन चार है और चारों लेगुन एस डाइक से भर चुका है। कुछ माह पूर्व लेगुन से एस डाइक निकाला जा रहा था, लेकिन हम आपको बता दें कि जिस गति से लेगुन से एस डाइक निकाला जा रहा है, ऐसे में सभी लेगुन को खाली करने में कहलगांव N.T.P.C को 10 साल से ज़्यादा का समय लग सकता है। हालांकि एक माह पूर्व कार्य की धीमी गति को देखते हुए SILK TV ने मौके पर जाकर जायजा भी लिया था और कमज़ोर तटबंध के ध्वस्त होने की आशंका व्यक्त करते हुए कहलगांव N.T.P.C प्रबंधन को आगाह भी किया था। इसके बावजूद भी लेगुन से एस डाइक निकालने के कार्य में कोई तेजी नहीं आई, जिसका नतीजा आज सभी के सामने है। गुरुवार को एस डाइक के लेगुन टू का एक हिस्सा पानी के दबाव के कारण बह गया, जिससे कि राख मिश्रित पानी ओवरफ्लो होकर सड़क पर आ गया। पानी का बहाव इतना तेज था कि दो टैंकर, एक कंक्रीट मिक्सर मशीन बहकर लेगुन में चला गया। साथ ही पानी पंप हाउस में भी प्रवेश कर गया और आसपास के फसलों को भी नुकसान पहुंचाया है। लेगुन टूटने की वजह से N.T.P.C की चार यूनिट में बिजली का उत्पादन ठप हो गया है। मामले में N.T.P.C प्रबंधन की ओर से अपना पक्ष रखा गया और एक प्रेस रिलीज जारी की गई, जिसमें चार यूनिट को बंद करने की बात कही गई है। वहीं एस डाइक लेगुन नंबर दो को ठीक करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किए जाने की भी बात कही गई है। N.T.P.C प्रबंधन की ओर से जांच के लिए एक तकनीकी समिति का भी गठन किया गया है। तटबंध टूटने के कारण एश डाइक आसपास के क्षेत्र में फैल गया है। अब ऐसे में SILK TV करता है यह सवाल कि वक्त रहते लेगुन को क्यों नहीं कराया गया खाली? एश डाइक से एश निकालने की कार्यगति इतनी धीमी क्यों? किसानों के खेत में लगे फसलों के नुकसान के लिए जिम्मेवार कौन और कौन करेगी इसकी भरपाई?